नमस्कार मित्रों, हर साल अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या के दिन पितरों की विदाई की जाती है, इसीलिए इसे सर्व पितृ अमावस्या के नाम से भी जानते हैं। तो 2022 में सर्व पितृ अमावस्या कब है, इसका इतना अधिक महत्व क्यों है और इस अमावस्या को साल की सबसे बड़ी अमावस्या क्यों कहा जाता है, यही सब जानकारी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मित्रों। हिंदू धर्म में पितृपक्ष का विशेष महत्व है। पितृपक्ष की शुरुआत अश्विन माह के प्रतिपदा यानी 11 सितंबर से हो चुकी है। पितृपक्ष का समापन सर्व पितृ अमावस्या के दिन होता है। इस दौरान हम अपने पूर्वजों की मृत्यु की तिथि पर उनका तर्पण व श्राद्ध करते हैं। वहीं जिन लोगों को अपने पूर्वजों की तिथि का पता नहीं है, वो सभी सर्व पितृ अमावस्या के दिन ही अपने पितरों की विदाई करते हैं और उनका तर्पण करते हैं। इसीलिए इसे सर्व पितृ अमावस्या कहा जाता है या पितृ विसर्जन कहा जाता है। तो आइए जानते हैं सर्व पितृ अमावस्या ओ को कैसे करें पितरों की विदाई। 2022 में अश्विन माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि की शुरुआत 25 दिसंबर को सुबह तीन बजकर ग्यारह मिनट से हो जाएगी और अमावस्या तिथि खत्म होगी 26 सितंबर को सुबह तीन बजकर बाईस मिनट पर। ऐसे में पितृ विसर्जन 25 सितंबर 2022 को किया जाएगा। तो पितरों की विदाई किस प्रकार करें मित्रों, इसकी भी जानकारी हम आपके लिए लेकर आए हैं। पितरों की विदाई इसीलिए कहा जाता है क्योंकि 15 दिन तक पितृ धरती पर वास करते हैं और उसके बाद पितृलोक में चले जाते हैं और अमावस्या के दिन पितरों की विदाई की जाती है। मान्यता है कि जिनके पूर्वज खुशी खुशी जाते हैं उनके घर में हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है। पितृ विसर्जन के दिन पितरों की विदाई धूमधाम से करनी चाहिए। इस दिन प्रातःकाल स्नान के बाद पीपल के पेड़ पर पितरों का ध्यान करते हुए गंगा जल, काले तिल, चीनी, चावल, सफ़ेद पुष्प अर्पित करते हुए ओम पितृभ्याय नमः मंत्र का जाप करें। इसके बाद पितृ स्तुति का पाठ भी कर सकते हैं और अपनी भूलों के लिए पितरों से क्षमा अवश्य ही मांगनी चाहिए। हम मनुष्यों से कुछ ना कुछ गलती तो अवश्य ही हो जाती है, तो इसीलिए हाथ जोड़कर अपने पितरों से अपनी भूलों की क्षमा याचना अवश्य ही करें।
पितृ अमावस्या का बहुत ही महत्व है। अमावस्या के दिन पितरों के लिए तरह तरह के व्यंजन बनाएं। सर्व पितृ अमावस्या के दिन पितरों का तर्पण करने के पश्चात गरीब ब्राह्मणों को भोजन कराएं। इस दिन दरवाजे से किसी को भी खाली हाथ ना जाने दें। यदि घर पर कोई भिखारी आता है तो उसका स्वागत सत्कार कर उसे भोजन की चीज़ें अवश्य ही दान में दें। इस दिन घर पर या घर के आसपास रहने वाले जानवरों को भी भोजन कराएं। विशेष तौर पर कुत्ते को, गाय को, कौवे को तो भोजन पितृपक्ष में अवश्य ही कराना चाहिए। मान्यता है कि इस दिन जो लोग श्रद्धा भाव से पितरों का तर्पण करते हैं उन पर पितृदेव सदैव प्रसन्न रहते हैं और एक वर्ष तक उनके घर में सुख समृद्धि का वास रहता है, उनके घर में कोई भी दुख नहीं आता। तो मित्रों, पितृपक्ष इस बार 25 सितंबर दिन रविवार को है। आप भी इस दिन सर्व पितृ अमावस्या पर अपने पितरों के निमित्त कुछ ना कुछ दान अवश्य ही करें। कौवे को, गाय को, कुत्ते को रोटी अवश्य ही खिलाएं और पक्षियों के लिए पानी भर कर छत पर अवश्य ही रखें। अगर आपको हमारी यह जानकारी थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वीडियो को शेयर भी करें, कमेंट बॉक्स में भी अपने विचार अवश्य ही लिखें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।